दोस्तों आईपीएल 2023 में आज 60वां और 61वां मैच खेला गया, जहां 60वें मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने राजस्थान रॉयल्स को हराकर पॉइंट्स टेबल में पांचवें स्थान पर पहुंच गई। तो वहीं इकसठवें मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स ने चेन्नई सुपर किंग को हराकर पॉइंट्स टेबल में काफी बड़े उलटफेर कर दिए, जहां चेन्नई सुपर किंग्स को पॉइंट्स टेबल में काफी बड़ा नुकसान हुआ है। तो वहीं कोलकाता नाइट राइडर्स के पास पॉइंट्स टेबल में 12 पॉइंट हो चुके हैं। तो ऐसे में पॉइंट्स टेबल में कौन सी टीम कितने पॉइंट के साथ कौन से स्थान पर है, यहां से किस टीम को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए अब कितने मैच और जीतने होंगे, तो वहीं कौन कौन से वो प्लेयर्स हैं जिनके पास ऑरेंज कैप और पर्पल कैप है, मैं इस वीडियो में आपको ये सारी जानकारी देने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पॉइंट्स टेबल में सबसे आखिरी यानी 10वें स्थान पर है डेविड वार्नर की कप्तानी वाली team Delhi capital. Delhi capital का प्रदर्शन आईपीएल 2023 में बेहद खराब रहा है, जहां दिल्ली कैपिटल अब तक टोटल 12 मैच खेली और इन 12 मैचों में से इस टीम को 8 मैच में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि 4 मैच में इस टीम ने जीत हासिल की है। जहां इस टीम के पास टोटल 8 पॉइंट है, तो ही दिल्ली कैपिटल का जो नेट रन रेट है माइनस zero point six eight six है। अभी दो मैच और खेलने हैं इस टीम को, अगर दोनों मैच में इस टीम को जीत मिल भी जाती है तो भी ये टीम प्ले ऑफ में क्वालिफाई नहीं कर पाई और ये टीम ऑफिशियली जो है प्ले ऑफ से बाहर हो चुकी है। पॉइंट्स टेबल में नौवें स्थान पर है एडन मकरम की कप्तानी वाली टीम सनराइजर्स हैदराबाद, जिनका प्रदर्शन अब तक उतना बेहतरीन नहीं रहा। सनराइजर्स हैदराबाद जो अब तक टोटल 11 मैच खेली है और इन 11 मैचों में से इस टीम को 7 मैच में हार का सामना करना पड़ा, जबकि इस टीम ने 4 मैच में जीत दर्ज की है। जहां इस टीम के पास टोटल 8 पॉइंट है, तो इस सनराइजर्स हैदराबाद का जो नेट रन रेट है माइनस zero point four seven one है। अभी 3 मैच और इस टीम को खेलें और इन 3 मैचों में जीतने के साथ साथ बाकी सभी टीमों पर भी डिपेंड रहना होगा प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। सनराइजर्स हैदराबाद को जो अगला मुकाबला होने वाला है वो गुजरात टाइटन के खिलाफ 15 मई को होने वाला है। वहीं पॉइंट्स टेबल में जो टीम आठवें स्थान पर है, आज का मैच जीतने वाली टीम कोलकाता नाइट राइडर्स, नीतीश राणा की कप्तानी वाली टीम कोलकाता नाइट राइडर्स ने आज के मैच में चेन्नई सुपर किंग को हराकर पॉइंट्स टेबल में 2 पॉइंट और हासिल कर लिए। जहां कोलकाता नाइट राइडर्स ने अब तक टोटल 13 मैच खेले और इन 13 मैचों में से 7 मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा। वहीं इस टीम ने 6 मैच में जीत हासिल की है, जहां इस टीम के पास टोटल 12 पॉइंट हुए, तो इस टीम का जो नेट रन रेट है माइनस में काफी खराब है। अभी एक मैच और इस टीम को खेलें और उस मैच में काफी अच्छे से जीतने के साथ साथ बाकी टीमों पर भी डिपेंड रहना होगा प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। तो वहीं पॉइंट्स टेबल में सातवें स्थान पर है पंजाब किंग। शिखर धवन की कप्तानी वाली टीम पंजाब किंग जो अब तक टोटल अब 12 मैच खेली है और इन 12 मैचों में से 6 मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है, जबकि 6 मैच में इस टीम ने जीत हासिल की है। जहां इस टीम के पास टोटल अब 12 पॉइंट है। तो वहीं पंजाब किंग का जो नेट रन रेट है माइनस में थोड़ा खराब है, minus zero point two six eight इस टीम का नेट रन रेट है। अभी दो मैच और इस टीम को खेलना और आने वाले इन दो के दोनों मैच में इस टीम को जीत हासिल करनी होगी प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। तो वहीं पंजाब किंग अपना अगला मैच जो है दिल्ली कैपिटल के खिलाफ 17 मई को खेलने वाली है। वहीं पॉइंट्स टेबल में छठे स्थान पर है आज का मैच हारने वाली टीम राजस्थान रॉयल्स। राजस्थान रॉयल्स को आज के मैच में रॉयल चैलेंजर बेंगलोर ने हरा दिया, जहां राजस्थान रॉयल्स जो अब तक टोटल तेरह मैच खेली है और इन तेरह मैचों में से सात मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा, जबकि इस टीम ने छह मैच में जीत हासिल की है। जहां इस टीम के पास टोटल बारह पॉइंट है। तो वहीं राजस्थान रॉयल्स का जो नेट रन रेट है प्लस में थोड़ा अच्छा है, प्लस zero point one four zero इस टीम का नेट रन रेट है। अभी इस टीम को एक मैच और खेलने और आने वाले एक मैच भी इस टीम को जीतने के साथ साथ बाकी सभी टीमों पर डिपेंड रहना होगा प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। तो वहीं पॉइंट्स टेबल में जो टीम पांचवें स्थान पर है, आज का मैच जीतने वाली team Royal Challengers Bangalore. Faf du Plessis की कप्तानी वाली टीम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने आज के मैच में राजस्थान रॉयल्स को हराकर पॉइंट्स टेबल में पांचवें स्थान पर पहुंच चुकी है, जहां रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने अब तक टोटल बारह मैच खेले और इन बारह मैचों में से छह मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा, जबकि छह मैच में इस टीम ने जीत हासिल की है। जहां इस टीम के पास टोटल बारह पॉइंट है। तो ये रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर का जो नेट रन रेट अब प्लस में हो चुका है, प्लस zero point one six six इस टीम का नेट रन रेट है। अभी दो मैच और इस टीम को खेलने और आने वाले इन दो के दोनों मैच में इस टीम को जीत हासिल करनी होगी प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। सभी मैच जो है रॉयल चैलेंजर बेंगलोर को जीतना काफी ज्यादा आवश्यक हो चुका है। वहीं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर जो अपना अगला मैच खेलने वाली है अठारह मई को सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ खेलने वाली। Points Table में जो टीम चौथे स्थान पर है वो है लखनऊ सुपर जायंट्स। कृणाल पांड्या की कप्तानी वाली टीम लखनऊ सुपर जायंट्स जो अब तक टोटल बारह मैच खेली है और इन बारह मैचों में से पांच मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा, जबकि इस टीम ने छह मैच में जीत दर्ज की है। तो वहीं एक मैच जो है इस टीम का रद्द हुआ था, जहां इस टीम के पास टोटल तेरह पॉइंट है। तो वहीं लखनऊ सुपर जायंट्स का जो नेट रन रेट है plus zero point three zero nine है, जो कि काफी ज्यादा अच्छा है। अभी दो मैच और इस टीम को खेलना और आने वाले इन दो के दोनों मैच में इस टीम को जीत हासिल करनी होगी प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। तो इस टीम का जो अगला मुकाबला होने वाला है मुंबई इंडियंस के खिलाफ 16 मई को खेला जाने वाला है। पॉइंट्स टेबल में जो टीम तीसरे स्थान पर है वो है मुंबई इंडियंस। रोहित शर्मा की कप्तानी वाली टीम मुंबई इंडियंस ने अब तक टोटल 12 मैच खेली है और इन 12 मैचों में से इस टीम को 5 मैच में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि इस टीम ने 7 मैच में जीत हासिल की है। जहां इस टीम के पास टोटल 14 पॉइंट है। तो वहीं मुंबई इंडियंस का जो नेट रन रेट है माइनस zero point one one seven है, जो कि थोड़ा खराब है। अभी दो मैच और इस टीम को खेलना और आने वाले इन दो मैचों में से कम से कम एक मैच में और जीत हासिल करनी होगी प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं इस टीम को अगर दोनों मैच में जीत मिल जाती है तो ये टीम जो है ऑफिशियली प्लेऑफ में जगह पक्की कर लेगी। तो वहीं ये टीम जो अपना अगला मैच खेलने वाली है 16 मई को लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ खेलने वाली है। वहीं पॉइंट्स टेबल में दूसरे स्थान पर आज का मैच हारने वाली टीम जो है चेन्नई सुपर किंग। महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी वाली टीम चेन्नई सुपर किंग को आज के मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स ने हरा दिया, जहां चेन्नई सुपर किंग जो अब तक टोटल तेरह मैच खेली है और इन तेरह मैचों में से पांच मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा, जबकि इस टीम ने सात मैच में जीत हासिल की है। तो वहीं एक मैच जो है इस टीम का रद्द हुआ, जहां इस टीम के पास टोटल पंद्रह पॉइंट है। तो वहीं चेन्नई सुपर किंग का जो नेट रन रेट प्लस में थोड़ा बेहतर है। अभी एक मैच और इस टीम को खेलें और आने वाले उस मैच में इस टीम को जीतना होगा प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। तो वहीं पॉइंट्स टेबल में पहले स्थान पर है गुजरात टाइटन। हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली टीम गुजरात टाइटन जो पहले स्थान पर बनी हुई है। इस टीम ने अब तक टोटल बारह मैच खेले और इन बारह मैचों में से इस टीम को चार मैच में हार का सामना करना पड़ा, जबकि आठ मैच में इस टीम ने जीत हासिल की है। जहां इस टीम के पास टोटल सोलह पॉइंट है। तो वहीं गुजरात टाइटन का जो नेट रन रेट है plus zero point seven six one है, जो कि काफी ज्यादा बेहतर है। अभी इस टीम को दो मैच और खेलें और एक मैच में इस टीम को और जीत मिलती है तो ये टीम जो है ऑफिशियली प्लेऑफ में जगह पक्की कर लेगी। वैसे सोलह पॉइंट के साथ भी ये टीम ऑलमोस्ट प्लेऑफ में क्वालिफाई कर ली है। तो दोस्तों ये रहा आईपीएल 2023 का नया पॉइंट टेबल, जो कि इकसठवें मैच चेन्नई सुपर किंग बनाम कोलकाता नाइट राइडर्स के बात करें। वहीं एक नजर डालें हम पर्पल कैप और ऑरेंज कैप पर, तो पर्पल कैप होल्डर जो है राशिद खान है। गुजरात टाइटंस के राशिद खान जो अब तक तेईस विकेट लेकर पर्पल कैप अपने नाम किया हुआ है। तो ये ऑरेंज कैप की बात करें तो ऑरेंज कैप होल्डर जो है Faf du Plessis Royal Challenger Bangalore के कप्तान जो अब तक छह सौ तैंतीस रन बना चुके हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.